कान में दर्द एकाम समझ से लग सकती है लेकिन ये जानलेवा तक हो सकती है अगर सही वज़ा समझ कर इलाज ना करवाया जाए क्योंकि कान दर्द का कोई घरेलू इलाज नहीं करना चाहिए सिम्टम समझ कर वज़ा और हाला जाना बेहत जरूरी है जिससे पता चले कि कान में अचानक दर्द क्यों है जानिये सीनियर एंट एक्सपर्ट डॉक्टर बीपी त्यागी से कैसे और क्यों कान में अचानक दर्द होता है मैं डॉक्टर बीपी त्यागी हूँ हमारे कान में जो दर्द होता है उसका कारण होता है कि पर्दे पे सूजनाना या पर्दे के बाहर कोई फुंसी निकलना या सूजनाना या जो यह जोड होता है हमारा इस जोड पे सूजनाना जो कि जब्डे का जोड होता है और उससे अल हात में अगर दर्द होगा, तो वह कान तक आ सकता है, हमारे मूह में च्छाले होंगे, तो दर्द कान तक आ सकता है, हमारे मूह में कोई इस तरह का कोई cancer या कुछ होगा तो उसका दर्द कान में आ सकता है और एक होता है heart piece, joster, oticus जिसमें यहाँ छाले पड़ जाते हैं heart piece से होता है वो और उसके साथ साथ चेहरे की नस्थ कमजोर हो जाती है और हमारे कान में दर्द होता है जो diabetic patient होते हैं उनके कान में जो infection होता है उसको हम बोलते हैं malignant, otitis, externa उसकी वज़े से भी कान में बहुत जादा दर्द होता है तो यह जितने भी मैंने बताए हैं यह सब common causes हैं उससे अलग हमारे कान में अधिक मातरा में wax बनना हमारे कान में fungus का infection होना यह इसमें additional factors हैं जो हमारे कान में दर्द पैदा कर सकते हैं अगर कुछ देर में या एकात दिन में कान में दर्द ठीक नहीं हो रहा तो चिकित्सक की सलहाज जरूर ले वरना समस्या बढ़ सकती हैं स्वस्त रहें मस्त रहें कान दर्द को लेकर अगर कोई सवाल है तो comment box में लिखिए